यूटूब पर इस तरह की शोट वीडियो काफी ज़दा वाइरिल हो रही है और बहुत से क्रेटर इस तरह की शोट वीडियो मना के मिलियन्स में व्यूज गेन कर रहे हैं यह चैनल दूसरों के पोड़कास और इंट्रिव्यूज को डाउलोड करके उसमें जो सीरीज से अफनी पार्ट होता है उसे कट करके बस उपर से सब्टाइटल डालके अपलोड कर देते हैं और लाखों में व्यूज गेन करते हैं अब आपका भी यह सवाल होगा कि यह कहां से वीडियो लाते हैं कैसे सब्टाइटल जन्रेट करते हैं इसका फुल प्रोसेस क्या है मैं आपको इन 4 स्टेप से बताऊंगा कि कैसे आप इस तरह की वीडियो बना सकते हो तो वीडियो को लास तक जुरूर देखना इसका फर्स टेप है follow all podcast channels यूटूब पर जितने भी podcast channels है आपको ऑने follow करना है और आपको वहाँ से वीडियो को डाउलोड कर लीना है ये तो था first step, अब second step, editing video clip, जो podcast आपने download करा है, उसमें जो serious या funny part होगा, उसे cut कर लेना है, इसके लिए आप काइन मास्टर या premium pro का use कर सकते हैं, मैं अभी ये video phone से बना रहा हूँ, तो मैं काइन मास्टर का use करूँगा, यहाँ पे आपको short video का size ले लेना है, जोकि 9x16 होता है, उसके बाद उस podcast को यहाँ import करना है, इसके लिए आप उपर media पर tap करें, जिस भी folder पर वो video है, उसे open कर ले, and tap, अब इस video को zoom कर लेना है, short video के size के according, इसके लिए side में जो second option है, उस पर click करना है, अब इस equal to वाले side पर tap करें, जिससे इस video की starting and ending position same हो जाएगी, video को full zoom कर ल देनी है, यहाँ तक यह video ठीक है, cut करने के लिए नीचे वीडियो की timeline पर click करें, और side में जो first option है, उस पर tap करें, and नीचे trim to right of layout पर click करें, अब इस video को export कर लेना है, इसके लिए left side पर इस icon पर click करना है, and export पर click करना है, अब बात करते हैं third step की, जो की है video subtitle, अब edit की हुई वीडियो का subtitle generate करना है, इसके लिए Chrome पर जाए, और we.io website search करें, पहली website पर click करें, start to free पर click करना है, और फिर कुछ इस तरह का interface आजाएगा, upload ए file पर click करें, और यहाँ पर जो edit की हुई video को upload करें, आपको left side पर बहुत सारे tools दिख रहे होंगे, यहाँ पर लिखा है subtitles, आप आपको इस पर click करना है, उसके बाद auto subtitle पर click करना है, और यहाँ पर आपको अपनी language select कर लेनी है, मैंने यहाँ पर हिंदी select करी है, उसके बाद create a subtitle पर click करें, और कुछ second पर आपके subtitle create कर देगा, वीडियो के subtitle पर जो भी mistakes हैं, उसको आपने ठीक करना है, और इन subtitle को voice से लेकिन मैं इनका use नहीं करूँगा, क्योंकि मैं इसे अपने तरीके से design करूँगा, इसके लिए मैं elements में जाता हूँ, और यह progress bar में इसे किसी एक को select कर लूँगा, अब इसे font के पीछे से set कर लेना है, इसके दो color है, इसे मैं change कर सकता हूँ, पहले color को मैं red करूँगा, और कर देना है, another, another and continue पर क्लिक करना है, इस वाले option को skip कर देना है, फिर आपके पास कुछ इस तरह का interface आ जाएगा, यह सारे premium plan है, जिनसका use आप कर सकते हो, पर हमें free पर क्लिक करना है, तो get start पर क्लिक करें, उसके बाद आपको दोबारा अपनी वीडियो पर क्लिक करना है, फ अपने वीडियो भी edit कर ली, subtitle भी generate कर लिया, पर आप इस वीडियो को YouTube पर upload कैसे करें, ताकि वीडियो पर copyright claim ना आए, इसके लिए सबसे पहले आपको वीडियो को upload करना है, वीडियो का title लिखना है, उसके बाद description पर इस podcast के main owner की वीडियो का link mention करना है, और नीचे कुछ इस तरह से description लिखनी है, ये description आप मेरी वीडियो से भी copy कर सकते है, वीडियो में tag and playlist अड़ करने के बाद उसे upload कर दें और लाखों में views पाएं, ये थी हमारी 21 Day Series की पहली वीडियो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कर दे और चैनल को subscribe करके हमारी 21 Day Series के साथ जुड़े रहें, मिलते हैं नेक्स वीडियो में